मुर्की का मास सबसे ज्यादा खाये जाने वाले मासाहारी भोजन में से एक है। मुर्की के मास को तल कर उधीना और सभी मसाले पीस कर और उन मसानों को मुर्की के मास में घूल कर और उबाल कर इस तरह अगर मुर्की के मास का ग्रेवी बनाया जाए तो यहां बहुत ही स्वादिश्ट होता है। गर्मा गरम परोसने पर यह खाने में बहुत ही स्वादिश्ट होती है। अब देशी मुर्खी के मास को थोड़ा पानी डाल कर धुना शुरू करती है। अब देशी मुर्खी का ग्रेवी बनाने के लिए आवशक मसाने को तयार करना शुरू करते हैं। एक पैन में नाल मिर्च और धन्या भूलना शुरू करें। भूनी हुई लाल मिर्च और धन्या को सूखने दीजिये और इलाइची, सेमुल और सौफ को डाल कर भूलना शुरू करें। अब इसमें तेज पत्ता, जीरा, काली मिर्च डाले और भूलना शुरू करें। इसके बाद इसमें डालचीनी, लॉंग और सौफ भी डाल कर अच्छी तरह भूलने। मसाले अच्छे से भूलन गए हैं, इन्हें भी पीसने के लिए सूख में दें। जब ये अच्छे से सूख जाएं तो भूने हुए मसाले सिल्वट्ता में डाल कर पीसना शुरू कर दें। अब डालचीनी लॉंग का मसाला पीसने के बाद गुनी हुई लाल मिर्च और धनिया मसाले को पीसना शुरू कर दें। लाल मिर्च और धनिया बारीक पिसा हुआ है। अब सिल्वट्ता में अद्रक और लसून भी डाल दें और पीसना शुरू कर दें। अब इसी के साथ इसमें छोटे प्यास डाल कर अच्छे से पीसना शुरू कर दें। अद्रक लसून और छोटे प्यास को पीसने के बाद अब नारियल को भी पीसना शुरू कर दें। नारियल अच्छी तरह से पिसा हुआ है, अब पुदीना को भी पीसना शुरू कर दें। अब सारे मसाले पीस कर तयार कर लिए गए हैं। जब बर्तन अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें थोड़ा साथ तिल का तेल डाल दें। अब सौंफ डाले। इसके बाद पिसी हुई अद्रक लसुन और छोटे प्यास का पेस्ट डाले। फिर कुछ करी पत्ते डाले। इसके बाद इसमें पिसा हुआ पुदीना डाले और अच्छी तरह से तलना शुरू करे। अब इसके साथ ही तमादर भी डाल दे और अच्छी तरह से तलना शुरू कर दे। अब धोया हुआ देशी मुर्खी का मास डाले। अब मास के साथ क्रिस्टल नमक डाले और अच्छी तरह से तले। इसके बाद थोड़ा हल्दी पाउडर डाले और अच्छी तरह मिलाए। अब मास में दो चम्मच पिसे हुए मसाले मिलाए। इसके बाद इसमें पिसी हुई लाल मिर्च और धनिया डालकर थोड़ा सा पानी डाल दे। जब मास अच्छी तरह से पग जाए तो इसमें पिसा हुआ नारियल डाले। अब ग्रेवी को तब तक उबाले जब तक की नारियल की किन्वित महक न चली जाए। देशी मुर्खी की ग्रेवी अब खाने के लिए तयार है। देशी मुर्खी की ग्रेवी चपाती के साथ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। हुआ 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 है।